नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पाकिस्तान के सीज फायर उल्लंघन में सेना के तीन जवान शहीद। पाकिस्तान की तरफ से अचानक हुई सीज फायर के उल्लंघन में तीन जवान शहीद हो गए हैं, जबकि तीन आम नागरिक की भी मौत हो गई। शुक्रवार को सीमा पर पाकिस्तान की तरफ से हुई गोलीबारी का भारत ने भी जवाब दिया है। बता दें, नॉर्थ कश्मीर में एलओसी से सटे तीन सेक्टरों पर पाकिस्तान ने सीज फायर का उल्लंघन किया। शहीद हुए जवानों में एक बीएसएफ एसआई और दो जवान सम्मिलित हैं। इस गोलीबारी में तीन आम नागरिक को भी मौत हो गई है। दीपावली से पूर्व चाईबासा के बाजार में हुआ आठ करोड़ का कारोबार। धनतेरस के दूसरे दिन शुक्रवार को शुभ मुहूर्त के कारण चाईबासा के बाजारों में दीपावली की खरीदारी को लेकर रौनक दिखी। ऐसे में त्यौहार की तैयारी को लेकर लोगों ने जमकर खरीदारी की। बता दें, इस दौरान लोगों ने सोना, चांदी, हीरे के आभूषण के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक सामान, टू व्हीलर एवं फोर व्हीलर वाहनों की खरीदारी भी की। दीपावली से पूर्व चाईबासा शहर के लोगों का सबसे अधिक आभूषणों की खरीदारी को लेकर रुझान देखने को मिला। बता दें, इस दीपावली से पूर्व सात से आठ करोड़ का कारोबार का अनुमान लगाया गया। स्पीकर ने की बाल पत्रकारों के कार्यों की सराहना। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो से यूनिसेफ के अधिकारियों एवं प्रशिक्षित बाल पत्रकारों ने विधानसभा स्थित कार्यालय में मुलाकात की। इस दौरान झारखंड में बाल संरक्षण एवं बाल कल्याण के मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया। बाल पत्रकारों ने विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष अपनी सफलता की कहानियों को साझा किया। स्पीकर ने इन बाल पत्रकारों के कार्यों की सराहना करते हुए कहा कि आप विपरीत हालात में भी काम कर रहे हैं, कड़ी मेहनत से आप हर लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। किसानों की कर्ज माफी में बैंक बने रोड़ा, कृषि मंत्री। झारखंड में कांग्रेस ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में किए गए वादे के मुताबिक किसानों की कर्ज माफी की ओर कदम बढ़ा दिया है। हालाँकि इस राह में बैंक ही सबसे बड़े रोड़ा बन रहे हैं। बता दें, कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि ऋण से संबंधित डाटा देने में बैंक लेट कर रहे हैं। विभागीय सचिव ने बैंकों को फटकार भी लगाई है, लेकिन डाटा उपलब्ध नहीं कराया जा रहा है। सरकार के पास ऋण माफी के 2000 करोड़ रुपए पड़े हैं, लेकिन बैंकों के कारण किसानों की कर्ज माफी की प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पा रही है। ग्रामीण महिलाओं की पलाश दीपावली स्पेशल गिफ्ट हैपर। ग्रामीण महिलाओं द्वारा निर्मित उत्पादों का brand Palash Deepawali special gift hamper की बिक्री शुरू कर दी गई है। बता दें, सुदूर गाँव की ग्रामीण महिलाओं द्वारा निर्मित दीपावली के त्यौहार से जुड़े उत्पादों को विभिन्न तरह के गिफ्ट हैपर में सस्ती कीमत पर उपलब्ध कराई जा रही है। सुदूर ग्राम की महिलाओं द्वारा निर्मित एवं पैकेज की गई इन दीपावली हैपर में गणेश लक्ष्मी की प्रतिमा, करंज का तेल, मिट्टी का दिया, डिजाइन दिया, वस्त्र, माला, पूजन सामग्री समेत अन्य उत्पाद वाजिब दाम पर उपलब्ध हैं।
बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से 16 नवंबर से 15 जनवरी तक 8 घंटे नहीं होगी परिचालन। आगामी 16 नवंबर से 15 जनवरी 2021 तक बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक विमानों का परिचालन नहीं होगा। इस अवधि में एयरपोर्ट से न विमान उड़ान भरेगा और न ही उतरेगा। बता दें, इस दौरान एयरपोर्ट के रनवे में री कारपेंटिंग का कार्य होगा, जिस कारण विमानों के आगमन प्रस्थान पर रोक लगाई गई है। इसको लेकर एयरपोर्ट प्रबंधन ने इस अवधि के विमानों की समय सारणी को रिशेड्यूल भी किया है। बता दें, विमानों का परिचालन सुबह छः बजे से सुबह दस बजे और शाम छः बजे से रात्रि दस बजे तक होगा। लड़कियों के लिए खुले सैनिक स्कूल के द्वार। रक्षा मंत्रालय ने सैनिक स्कूल के माध्यम से लड़कियों एवं पिछड़े वर्ग को नया तोहफा दिया है। सत्र 2021-22 से सैनिक स्कूल में नामांकन हेतु इन दो वर्गों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। बता दें, इससे सैन्य सेवाओं में लड़कियों को समुचित प्रतिनिधित्व मिल सकेगा। गौरतलब हो कि पहले सैनिक स्कूल सिर्फ लड़कों के लिए आवासीय विद्यालय थे, पर अब भारत के सभी 33 सैनिक स्कूल के द्वार लड़कियों के लिए खोल दिए गए हैं। दुर्गाबाड़ी में सादगी से होगी काली पूजा। अल्बर्ट एक्का चौक स्थित दुर्गाबाड़ी में इस बार काली पूजा सादगी से होगी, भव्यता नहीं होगी। अनुष्ठान कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन के आदेशानुसार संपन्न होगा। 14 नवंबर शनिवार को प्रातः सात बजे से मंदिर खुला रहेगा एवं नित्य पूजा के बाद रात्रि ग्यारह बजे से मां काली की पूजा प्रारंभ होगी, जो देर रात लगभग तीन बजे तक चलेगा। इसके उपरांत हवन होकर पूजा की समाप्ति होगी। बता दें, राज्य सरकार के निर्देशानुसार इस बार काली पूजा में खिचड़ी भोग का वितरण नहीं होगा। दुर्गा पूजा के तर्ज पर काली पूजा में भी ऑनलाइन पूजा दर्शन की व्यवस्था की गई है। श्रद्धालु website Durgabati Ranchi dot in एवं फेसबुक पर Facebook dot com Durgabati Ranchi पर पूजा का लाइव प्रसारण देख सकते हैं। एक बेटी है तो छात्रवृत्ति के लिए सीबीएसई में करे आवेदन। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई एकल बालिका छात्रवृत्ति यानी सिंगल गर्ल्स चाइल्ड स्कॉलरशिप योजना के लिए आवेदन लेना प्रारंभ कर दिया है। इस योजना का उद्देश्य छात्राओं के बीच शिक्षा को बढ़ावा देने और मेधावी छात्राओं को प्रोत्साहन देने के लिए माता-पिता के प्रयासों को पहचानना है। बता दें, योजना का लाभ लेने के लिए योग्य छात्राएं सीबीएसई के आधिकारिक वेबसाइट cbse.nic.in पर अपना पंजीकरण करा सकती हैं, जिनकी अंतिम तिथि 10 दिसंबर 2020 है। आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी 28 दिसंबर 2020 से पहले जमा करनी होगी। जिन छात्राओं ने सीबीएसई स्कूल से वर्ष 2020 में दसवीं बोर्ड परीक्षा उत्तीर्ण की है, वह इस योजना के लिए आवेदन कर सकती है। 15 नवंबर से धान की सरकारी खरीद शुरू कर दी जाएगी। पाकुड़ डीसी। पाकुड़ जिला में खरीफ विपणन मौसम 2020-21 के लिए धान अधिप्राप्ति का काम 15 नवंबर से शुरू कर दिया जाएगा। इसके मद्देनजर जिला आपूर्ति, जिला सहकारिता सहित अन्य विभागों ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। यह जानकारी डीसी कुलदीप चौधरी ने शुक्रवार को दी। उन्होंने बताया कि धान अधिप्राप्ति के लिए सभी प्रखंडों में केंद्र बनाए गए हैं। साथ ही बताया कि धान बेचने को इच्छुक किसान जिन्होंने अपना निबंधन नहीं करवाया है, वे 15 नवंबर तक अपना निबंधन करा सकते हैं।
झारखंड में दो सौ अट्ठासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से चौरासी, बोकारो पैंतालीस, देवघर तेरह, धनबाद छब्बीस, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम उनतीस, गढ़वा छः, गिरिडीह चार, गोड्डा तीन, गुमला सोलह, हजारीबाग बाईस, जामताड़ा दो, खूंटी एक, कोडरमा तीन, लातेहार तेरह, पाकुड़ एक, पलामू नौ, रामगढ़ दो, साहिबगंज तीन, सरायकेला खरसावां सात, सिमडेगा तीन तथा पश्चिमी सिंहभूम से नौ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख पाँच हज़ार सात सौ इक्यासी है, जबकि एक लाख एक हज़ार पाँच सौ उनहत्तर लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ इक्कीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सतासी लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ तैंतालीस है, जबकि इक्यासी लाख इकसठ हज़ार चार सौ सड़सठ लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख अस्सी हज़ार छः सौ चौदह है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस बत्तीस सौ इक्यानवे है। झारखंड के पाँच शहरों में हर दो घंटे पर होगी प्रदूषण जांच। दीपावली पर सूबे के प्रमुख पाँच शहरों में हर दो घंटे के दौरान ध्वनि और वायु प्रदूषण की जांच कराई जाएगी। ये शहर रांची, जमशेदपुर, धनबाद, दुमका और हजारीबाग है। झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने इसके लिए विशेष तैयारी कर ली है। दीपावली के पहले, दीपावली के दिन और अगले दिन भी वायु और ध्वनि प्रदूषण की जांच की जाएगी। जमशेदपुर के एसडीओ ने रघुवर दास को भेजा नोटिस। जमशेदपुर के अनुमंडल पदाधिकारी ने छठ पूजा को लेकर कूपन बांटने के मामले में पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को नोटिस जारी किया है। नोटिस में पूछा गया है कि उनके खिलाफ आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत क्यों न कार्रवाई की जाए। बताया गया है कि आस्था के महापर्व छठ पूजा के आयोजन के लिए सूर्य मंदिर कमेटी के संरक्षक एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने घोषणा की थी कि 16 नवंबर को छठ पूजा सामग्री का कूपन दिया जाएगा। यह अर्जुन मुंडा ने एक सौ तिरासी दशमलव तीन चार करोड़ की लागत से बनने वाली बयालीस योजनाओं का किया शिलान्यास। दीपावली से एक दिन पूर्व स्थानीय सांसद सह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत एक सौ तिरासी दशमलव तीन चार करोड़ की लागत से बनने वाली बयालीस योजनाओं का शिलान्यास किया है। बता दें, इन योजनाओं में पैंतीस सड़क व सात पुल पुलिया का निर्माण सम्मिलित है। इन योजनाओं में खूंटी विधानसभा क्षेत्र के मुरहू प्रखंड में सात सड़क, तोरपा विधानसभा क्षेत्र के रनिया व तोरपा प्रखंड में तेरह सड़क व दो पुल तथा तमाड़ विधानसभा क्षेत्र के अड़की व तमाड़ प्रखंड में पंद्रह सड़क व पाँच पुलिया का निर्माण सम्मिलित है। छठ की गाइडलाइन जारी नहीं होने से असमंजस। महापर्व छठ को लेकर तैयारी शुरू हो गई है। दीपावली बीतते ही इसकी तैयारी जोर पकड़ेगी। बता दें, चार दिवसीय छठ महापर्व 18 से 21 नवंबर तक मनाया जाएगा। पहला अर्घ 20 नवंबर तथा दूसरा अर्घ 21 को भगवान भास्कर को दिया जाएगा। लेकिन कोरोना संक्रमण के बीच मनाए जाने वाले इस महापर्व के लिए राज्य सरकार की ओर से अभी तक गाइडलाइन जारी नहीं किए जाने से छठ करने वालों और छठ पूजा समिति में असमंजस बना हुआ है। तालाबों, डैम और जलाशयों में छठ करने की अनुमति मिलेगी या नहीं, इसे लेकर छठ करने वाले परेशान हैं।
झारखंड के 1260 स्कूलों के प्रभारी की वेतन वृद्धि पर रोक। राज्य के 1260 प्राथमिक और मध्य विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों और प्रभारी की वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी गई है। बता दें, इसमें गिरिडीह के सर्वाधिक 516 स्कूल हैं। इन लोगों पर स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना का ऑडिट नहीं कराने का आरोप है। इससे इन स्कूलों द्वारा मध्याह्न भोजन योजना में गड़बड़ी की आशंका है। इन पर स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने वेतन वृद्धि के साथ साथ लापरवाही बरतने पर अनिवार्य सेवानिवृत्ति देने का भी निर्देश जारी किया है। झारखंड हाई कोर्ट ने पुलिस की कार्यशैली पर उठाए सवाल। झारखंड हाई कोर्ट ने पुलिस की कार्यशैली पर एक बार फिर सवाल उठाते हुए नाराजगी जाहिर की है और सरकार से जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने एक आपराधिक याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार से यह बताने के लिए कहा है कि राज्य की पुलिस किसी के घर देर रात जाकर बिना कोई कारण बताए कैसे गिरफ्तार कर रही है। गिरफ्तार करते समय परिवार वालों को गिरफ्तार का कारण क्यों नहीं बताया जा रहा है। बता दें, इस संबंध में गढ़वा निवासी पायल कुमारी ने याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि 14 सितंबर की रात उनके घर गढ़वा पुलिस पहुंची और उनके पति आनंद कुमार पांडे को बिना कोई कारण बताए उसे जबरन उठाकर ले गई। झारखंड के 12,000 वकीलों को मिली राहत। झारखंड के 12,000 वकीलों को राहत मिली है। इन वकीलों को अपनी नियमित प्रैक्टिस का प्रमाण पत्र देने के लिए अब 31 दिसंबर तक की मोहलत दी गई है। नियमित प्रैक्टिस का प्रमाण पत्र के साथ वकीलों को अपने प्रमाण पत्रों का सत्यापन भी कराना है। इसके पूर्व 15 नवंबर तक ही ब्यौरा भेजने को कहा गया था। स्थापना दिवस पर राज्य के 80 पुलिस पदाधिकारी को मिलेगा पदक। झारखंड के स्थापना दिवस पर राज्य के 80 पुलिस पदाधिकारी कर्मियों को पदक दिया जाएगा। ये पदक तीन श्रेणी में दिए जाएंगे। इसमें विशिष्ट सेवा के लिए झारखंड राज्यपाल पदक, वीरता के लिए झारखंड मुख्यमंत्री पदक व सराहनीय सेवा के लिए झारखंड पुलिस पदक सम्मिलित हैं। बता दें, आईजी अभियान साकेत कुमार सिंह को विशिष्ट सेवा के लिए राज्यपाल पदक मिलेगा। भाजपा ने आदिवासी के हितों के लिए नहीं किया काम, आलमगीर। कांग्रेस विधायक दल के नेता और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि भाजपा ने झारखंड में 18 वर्षों तक शासन किया, लेकिन आदिवासियों के हितों में काम नहीं किया, न ही उनके लंबित मांग सरना धर्म कोड को लागू कराने के लिए कोई प्रयास किया। भाजपा के दो आदिवासी मुख्यमंत्री राज्य में शासन कर चुके, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में आदिवासियों के हितों के लिए सरना धर्म कोड लागू करने की बात को सच साबित करते हुए हेमंत सरकार की अगुवाई में केंद्र सरकार को अनुशंसा के लिए भेजा गया। रामगढ़ के गोला में कुएं में गिरा हाथी का बच्चा, ग्रामीणों ने बचाया। रामगढ़ जिला के गोला प्रखंड अंतर्गत सुदूरवर्ती रकुआ गांव में शुक्रवार की अहले सुबह करीब चार बजे हाथियों के झुंड से बिछड़कर एक हाथी का बच्चा कुएं में गिर गया। स्थानीय ग्रामीणों व गोला वन क्षेत्र के कर्मियों ने करीब चार घंटे के अथक प्रयास से किसी तरह से कुएं से बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाला।
पाकुड़ में आठ साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म। झारखंड में पाकुड़ के लिट्टीपाड़ा में सिमलोग ओपी क्षेत्र के एक गांव में गुरुवार देर शाम एक आठ वर्षीय नाबालिग बच्ची से दुष्कर्म किए जाने का मामला प्रकाश में आया है। बता दें, पीड़ित बच्ची के पिता ने थाने में आवेदन देकर मामला दर्ज कराया है। अपने संसाधनों के बूते खड़ा करेंगे झारखंड को हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जिन कमियों को लेकर झारखंड की बदनामी हो रही है, जड़ मूल से उसका खात्मा करेंगे। राज्य के विकास को हम इसे किसी दूसरे के भरोसा नहीं छोड़ सकते, बल्कि अपने संसाधनों के बूते इसे खड़ा करेंगे। हमारी सरकार ने इस बाबत प्राथमिकताएं तय कर ली है। अब सधे कदमों से लक्ष्य की ओर बढ़ना है। झारखंड के पिछड़ेपन के लिए पूर्ववर्ती राज्य सरकार को जिम्मेदारी ठहराते हुए उन्होंने कहा है कि राज्य गठन के 20 साल बीत गए और जो लोग आज विपक्ष में हैं उनके हाथों में ही सबसे ज़्यादा समय तक शासन की बागडोर रही है। बोकारो से रिश्वत लेते बीडीओ सह प्रभारी प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी समेत दो गिरफ्तार। बोकारो जिला के नावाडीह प्रखंड के बीडीओ सह प्रभारी प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी प्रभास चंद्र दास एवं सहयोगी राशन डीलर सचिन कुमार महतो को धनबाद की एसीबी की टीम ने बीस हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, इन पर महिला राशन डीलर से निलंबन रद्द करने के एवज में पचास हजार रुपये रिश्वत मांगने का आरोप है। धन्यवाद।